माँ चिड़िया सुबह से मारे मारे फिर रही थी, मगर अभी तक उसे कहीं से भी भोजन नहीं मिला था। थक हार कर माँ चिड़िया एक ऊंचे पेड़ पर बैठकर इधर उधर देखने लगती है। तभी दूर उसे एक ऊंचा पेड़ नजर आता है। उस पेड़ पर कुछ तो है, जैसे कोई फल। मैं वहां जाती हूँ। ऐसा सोचकर माँ चिड़िया उस ऊंचे पेड़ की तरफ उड़ती है। मिल गया, मुझे खाना मिल गया। ये नारियल का पेड़ मुझे खाना भी देगा और पानी भी। नारियल के पेड़ पर नारियल तैयार थे। मम्मा चिड़िया दो नारियल तोड़ती है और अपने घर वापस उड़ती है। मम्मा चिड़िया जब अपने घर के करीब पहुंचती है तो उसे गोरी कौवी मिलती है। चिड़िया चिड़िया, मुझे तो सुबह से कुछ भी नहीं मिला और तू ये नारियल का फल कहाँ से ले आई है? दूसरे जंगल में नदी के पास है नारियल का पेड़, मुझे वहाँ से ये नारियल मिला है। मम्मा चिड़िया अपने घर चली जाती है। रात हो जाती है। गोरी कौवी अपने पति कालू कौवे से कहती है, कालू जी कल सुबह सवेरे दूसरे जंगल जाएंगे, वहाँ नदी के पास नारियल का पेड़ है, उस पेड़ से हम सारे ही नारियल तोड़ लेंगे।
और और छोटी चिड़िया खाएगी नारियल का छिलका। <laughs>
वो ऐसा ही करते हैं। जैसे ही सुबह होती है वो दोनों पति पत्नी अपने घर से निकलते हैं और नारियल के पेड़ की तरफ जाते हैं। गुड़िया बेटी, मैं आपके लिए और नारियल लेकर आती हूँ। मम्मा, कल वाले नारियल बहुत स्वादिष्ट थे। मम्मा मम्मा, मुझे नारियल पानी बहुत पसंद है। मैं अपनी बेटी के लिए आज फिर दो नारियल लेकर आऊंगी। मम्मा चिड़िया चली जाती है। कौवे और कौवी ने तो जी भर के नारियल खा लिए थे। अब पेड़ पर केवल दो नारियल ही बचे थे। चिड़िया भी वहां पहुंच जाती है। कौवे और कौवी, आपने सारे ही नारियल तोड़ लिए? क्यों जी, क्या तुझसे परमिशन लेकर तोड़ते हम?
अब ये दो नारियल भी हमारे हैं इस पेड़ पर। खबरदार, अगर इन नारियल को पंख लगाया तो मैं तुम्हारा पंख तोड़ दूंगा।
इस नारियल के पेड़ का मैंने ही बताया था गोरी तुम्हें, और अब तुम मुझे ही ये नारियल तोड़ने से मना कर रही हो। ज्यादा चू चू ना कर कालू, तोड़ लो ये नारियल भी, मैं देखती हूँ क्या करती है ये बांदरी चिड़िया। कालू कौवा बाकी के दो नारियल भी तोड़ लेता है और वो दोनों पति पत्नी वहां से चले जाते हैं। चिड़िया वहां बैठकर रोने लग जाती है। अगर मैं कमजोर चिड़िया ना होती तो मैं भी तुम्हारा मुकाबला करती। तुम बुरे हो, तुम बहुत बुरे हो।
<laughs> चिड़िया को रोता हुआ देखकर वहां जंगल की परी आ जाती है। चिड़िया रानी, चुप हो जाओ। जो बुरा हो, जो जालिम हो, उसे बुराई का बदला जरूर मिलता है, क्योंकि बुराई का अंत हमेशा बुरा ही होता है। मेरी बेटी छोटी सी है, मैंने उसे वादा किया था कि मैं आज उसे नारियल ला कर दूंगी। आपकी बेटी नारियल ही खाएगी। ये लो चिड़िया, ये जादुई नारियल का बीज है, जाके इसे अपने आंगन में लगाओ और फिर देखना इसका कमाल। शुक्रिया परी जी, मगर वो कौवे। ये नारियल का पेड़ उन कौवों से खुद ही निमट लेगा। चिड़िया वो बीज घर ले जाती है। गुड़िया बेटी, गुड़िया बेटी जल्दी आओ। मम्मा चिड़िया अपनी बेटी को बुलाती है। मम्मा, ये क्या है? गुड़िया बेटी, ये जादुई नारियल का बीज है, आप पानी लाओ और हम इस बीज को यहाँ बो देते हैं। फिर वो माँ बेटी ऐसा ही करती हैं। कालू, कालू जी, मैं ये दो नारियल अपनी माँ को दे आती हूँ, मेरी माँ को नारियल बहुत पसंद है।
गोरी, गोरी, मैं एक नारियल अपने मामा जी को दे आता हूँ, मेरा मामा जी भी नारियल देखकर बहुत खुश होगा।
फिर गौरी कौवी दो नारियल लेकर अपनी माँ के घर जाती है। उधर मम्मा चिड़िया और उसकी बेटी ने जैसे ही वो जादुई बीज बोकर उसे पानी दिया तो जमीन से एक पौधा बाहर आता है जो देखते ही देखते बढ़ने लगता है। कुछ ही मिनटों में वो पौधा एक बड़ा पेड़ बन जाता है और उस पर नारियल भी लग जाते हैं। एक नारियल टूटकर मम्मा चिड़िया के पास गिरता है। मम्मा चिड़िया और गुड़िया ये सब देखकर बहुत हैरान थीं। वाह मम्मा, ये तो कमाल का जादुई नारियल का पेड़ है। अब हमें भोजन की कोई चिंता नहीं होगी। और बेटी, जंगल के दूसरे गरीब पक्षी भी जी भर के नारियल पानी पी सकेंगे। फिर मम्मा चिड़िया एक नारियल तोड़कर तोते और एक कबूतर के घर भेज देती है। जब शाम के बाद कौवा और कौवी वापस आते हैं तो चिड़िया के घर के पास नारियल का पेड़ देखकर हैरान हो जाते हैं। कालू जी, मेरी नज़र कमज़ोर हो गई है या ये सच है? क्या वो सामने नारियल का पेड़ ही है?
हाँ गोरी, मगर ये नारियल का पेड़ यहाँ कैसे आया? अभी थोड़ी देर पहले तो यहाँ कुछ नहीं था।
कालू, कुछ तो है, ये जरूर कोई जादुई नारियल का पेड़ होगा। हमें छुपकर चिड़िया की बातें सुनना होंगी। फिर जब रात होती है तो गौरी कौवी और कालू कौवा चिड़िया के घर की खिड़की के पास जाकर बैठ जाते हैं और उन माँ बेटी की बातें सुनने लगते हैं। मम्मा, क्या हमारे इस जादुई नारियल के पेड़ पर हमेशा नारियल लगेंगे?
हाँ बेटी, ये पेड़ मुझे जंगल की परी ने दिया है। जब कौवों ने मुझे मारा तो मैं वहाँ बैठकर रोने लगी। फिर वो परी आई और मुझे जादुई नारियल का बीज दे दिया। कालू, सुना, ये सब हमारे कारण ही हुआ है। अब देखना मैं कैसे इस चिड़िया के नारियल के पेड़ पर अपना कब्जा करती हूँ। दूसरे दिन गोरी कौवी चिड़िया के पास जाती है। चिड़िया चिड़िया, ये नारियल का पेड़ तुम मुझे दे दो। नहीं, तुम भागो यहाँ से, मैं तुम्हें ना नारियल दूंगी और ना ही ये नारियल का पेड़। छोटी चिड़िया, ये जादुई नारियल का पेड़ तुझे मेरी वजह से ही मिला है। ना मैं तुम्हें मारती, ना तुम रोती और ना वो जंगल की परी तुझे जादुई नारियल का बीज देती। ये जादुई नारियल का पेड़ अपनी रक्षा खुद करेगा। मैं तो चली अपने दोस्तों को नारियल देने। चिड़िया कुछ नारियल तोड़कर अपने दोस्तों को देने चली जाती है। गोरी भागी भागी कालू के पास जाती है। कालू जी, कालू जी, चिड़िया चली गई है। अब जल्दी से वो नारियल का पेड़ उखाड़ कर हम अपने आंगन में लगा लेते हैं।
गोरी, मैं अभी अपनी करेन लेकर आता हूँ।
कालू कौवा अपनी करेन लेकर उस नारियल के पेड़ को उखाड़ने के लिए जाता है। कालू रुको रुको कालू, पहले मैं इस नारियल के पेड़ से नारियल तोड़ लेती हूँ। गोरी कौवी जैसे ही नारियल के पेड़ से एक नारियल तोड़ती है, पीछे से एक डंडा आकर गोरी कौवी की पिटाई शुरू कर देता है। कालू कालू, ये क्या, यहाँ कोई भी नहीं है, मगर ये डंडा मुझे मारे जा रहा है। मुझे बचाओ, बचाओ कालू। जंगल की परी सामने आती है। बुरे काम का अंत हमेशा बुरा ही होता है और अब मिलेगी बुरे कौवों को सजा। कालू कौवा आगे और गोरी कौवी पीछे पीछे और परी उन दोनों के पीछे डंडा लिए जा रही थी। कौवों को भागता हुआ देखकर सब पक्षी हंस रहे थे। परी मार मार कर बुरे कौवों को जंगल से बाहर निकाल देती है। सारे पक्षी तालियां बजाते हैं और परी का शुक्रिया अदा करते हैं जिसने उन सब की जान उन दुष्ट कौवों से बचाई थी। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद। लंबे ठंडे मौसम के बाद चमकता हुआ सूरज इस बात का संकेत दे रहा था कि जंगल में बहार आ गई है। आज सुबह सवेरे ही पक्षियों के गीतों की आवाजें पूरे जंगल में गूंज रही थी, इसलिए छोटी चिड़िया भी सुबह सवेरे ही उठ जाती है। सूरज की रोशनी और पक्षियों के संगीत बता रहे हैं कि बहार आ गई है। मैं जल्दी से जाकर अनार के पेड़ को देखती हूँ। मम्मा, मैं भी जाऊंगी देखने, बहार कैसे आती है, मुझे भी बताइए।
फिर वो माँ बेटी अपने घर से निकलती हैं। सच सच में अनार की नई कोंपलें फूट रही हैं। इसका मतलब अब बहार शुरू है। मम्मा, क्या अनार के पेड़ की फूटती हुई कोंपलें बहार का संदेश लेकर आती हैं? हाँ बेटी, जब मैं छोटी सी थी तो मेरी मम्मा बताया करती थी कि जब बहार आती है तो सबसे पहले अनार के पेड़ के नए पत्ते निकलना शुरू होते हैं। गुड़िया बेटी, अब आप घर जाओ और मैं जंगल के दूसरे पक्षियों को बता दूं, बहार आने की खुशखबरी मैं सबको बता दूं। गुड़िया घर चली जाती है और मम्मा चिड़िया शोर मचाती हुई जंगल जाती है। बाहर आ गई, बाहर आ गई, अनार का पेड़ फूट रहा है, बाहर आ गई।
चिड़िया बाहर आ गई, क्या अब हम फिर से लौटकर अपने जंगल वापस जाएंगे?
चिड़िया रुकती है। हाँ मिठू, सब तैयारी करो, अपने जंगल वापस जाने की तैयारी करो, बाहर आ गई है। चिड़िया आगे बढ़ती है। सब तैयारी कर लो, वापस जाने की तैयारी कर लो, बाहर आ गई है। बरगद के बड़े पेड़ पर सब पक्षी इकट्ठे हो जाते हैं। चिड़िया, मैंने तो कल ही देख लिया था कि बाहर आ गई है।
कल सुबह हम सब अपने जंगल वापस चले जाएंगे। दुखों के दिन खत्म हुए, अब हम अपने जंगल वापस जाएंगे। दोस्तों, मैंने और गोरी ने एक सलाह की है, अगर आप सबको पसंद आए तो। बताओ बताओ कौवे, क्या सलाह की है?
मैं बताती हूँ, इस बार हम दूसरे जंगल की यात्रा उड़कर नहीं बल्कि बस में बैठकर करेंगे। मैंने और कालू ने चाची चील से बात कर ली है, हम कल सुबह सवेरे ही चाची चील को ले आएंगे।
बस का सफर, फिर तो बहुत मजा आएगा, बहुत एंजॉय करेंगे सब। बस का किराया कितना होगा?
केवल बीस दाने चावल के।
फिर तो बहुत अच्छा है, बीस दाने चावल देकर हम उड़े बिना अपने जंगल वापस पहुंच जाएंगे।
चिड़िया खामोश थी। कालू कौवा चिड़िया से पूछता है,
चिड़िया, सबसे ज्यादा बाहर के आने का शोर तुम मचा रही थी और अब चुप हो, क्या बात है?
आप सब बस पर वापस जाओगे, मगर मेरे पास तो बस का किराया देने के लिए बीस दाने चावल नहीं है, मैं कैसे जाऊंगी? छोटी चिड़िया, तुम जैसे गरीब पक्षी ऐसे मौके पर हमेशा दूसरों को परेशान करते हैं।
जाना कैसे है, तुम अपनी बेटी को साथ लेकर उड़कर आ जाना।
फिर सब अपने अपने घरों को चले जाते हैं। मम्मा, क्या बात है, कुछ हुआ है? गुड़िया बेटी, सब पक्षी चील चाची की बस पर पुराने जंगल वापस जा रहे हैं, मगर हमारे पास बस का किराया देने के लिए बीस दाने चावल नहीं है। मम्मा, आप चिंता ना करें, अगर हमारे पास बस का किराया नहीं है तो हम उड़कर चली जाएंगी। अगर ये सफर सबके साथ होता तो कितना अच्छा लगता, रास्ते में बातें करते जाते। मम्मा, अगर आपके दोस्तों को इस बात का दुख नहीं है तो फिर हमें क्यों?
दूसरे दिन सुबह सवेरे ही कौवा और कौवी उठते हैं और जल्दी से चाची चील के पास जाते हैं। चाची चील अपनी बस के पास ही घोंसले में सो रही थी।
चील चाची, चील चाची उठें, सब तैयार हैं और आपका इंतजार कर रहे हैं।
मैं भी तैयार ही हूँ, मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रही थी। बताओ, बस के किराए का बंदोबस्त हो गया है ना?
सबके पास किराया है, एक चिड़िया के पास कुछ नहीं था, वो उड़कर आ जाएगी।
चील चाची उसे छोड़ें आप, बस आप जल्दी से बस स्टार्ट करें और चलें हमारे साथ। फिर चील चाची बस स्टार्ट करती है, कौवा और कौवी भी बस में बैठ जाते हैं। बरगद के पेड़ पर सब बैठे हुए थे। जैसे ही बस वहां रुकती है, सब पक्षी बस में बैठ जाते हैं।
चिड़िया, चिड़िया नहीं आई?
मोटी चोंच वाले तोते, क्या दिमाग भी मोटा है तुम्हारा? कल उसने बताया तो था कि उसके पास किराया नहीं है, फिर कैसे जाएगी वो बस में?
अगर हम सब एक एक दाना भी दें तो हम उसे साथ लेकर जा सकते हैं।
कोई जरूरत नहीं है ऐसे गरीब पक्षियों की मदद करने की। चील चाची चलें, गिनती कर लें, सब पूरे हैं?
सब पूरे हैं, आप चलें।
चिड़िया भी अपनी बेटी के साथ आ जाती है। रुके रुके, मुझे भी ले जाएं, मेरी बेटी थक जाएगी, मैं आपका क्या लूंगी, मैं अपनी बेटी के साथ एक कोने में बैठ जाऊंगी। ना बाबा ना, ऐसा नहीं होगा, हम किराया देकर जाएं और तुम फ्री में जाओ, ये नहीं हो सकता। गोरी, मैं और मेरी बेटी बस की छत पर बैठ जाती हैं, प्लीज हमें भी साथ ले जाओ। मगर चील चाची अपनी बस स्टार्ट करती है और आगे बढ़ती है। चिड़िया अपने दोस्तों को जाता हुआ देख रही थी। मम्मा, आप सामान उठाएं और चलें, यहाँ बैठने का कोई फायदा नहीं है। ये बैग किसका है?
मेरा है, ये मेरा बैग है।
मोटी चोंच वाले, इसे अपने पास रखो, यहाँ मैं अपना सामान रखूंगी। तोता अपना बैग उठाकर अपने पास रख लेता है। चाची चील, इसे थोड़ा तेज चलाओ, कैसी पुरानी बस लग रही है। चील चाची रेस बढ़ाती है और बस को तेज कर लेती है। मम्मा चिड़िया और गुड़िया बहुत पीछे रह जाती हैं। तेज उड़ने के कारण वो बहुत थक जाती हैं और एक पेड़ पर बैठ जाती हैं। गुड़िया, गुड़िया बेटी, मुझसे और तेज नहीं उड़ होता। थोड़ा थोड़ा आराम करने के बाद हम फिर से उड़ेंगे। गुड़िया थकी तो नहीं थी, मगर वो भी अपनी मम्मा के साथ बैठ जाती है। नदी के ऊपर से गुजरते हुए चाची चील की तबीयत अचानक खराब हो जाती है।
मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा रहा है, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा।
ऐसा कहते हुए चाची चील बस रोक लेती है।
क्या हुआ, क्या हुआ चाची चील?
सोया हुआ कबूतर भी उठ जाता है। लगता है नदी का पानी देखकर चाची चील को चक्कर आ गया है। तुम में से किसी को बस चलाना आती है क्या? कालू जी, क्या तुम चला सकते हो बस?
नहीं गोरी, मुझे तो साइकिल नहीं चलाना आती, बस कैसे चलाऊंगा? मैंने मैंने एक बार बचपन में खिलौना बस चलाई थी, मैं ट्राई करता हूँ।
रहने दो मोटी चोंच वाले, खुद भी मरोगे और हमें भी मारोगे। सब अपने अपने बैग उठाकर बस से बाहर बैठ जाते हैं। शाम भी हो जाती है। वो सब बहुत परेशान थे कि उस अजनबी जंगल में रात कैसे गुजारेंगे। पीछे से चिड़िया और उसकी बेटी गुड़िया भी पहुंच जाती हैं। सबको वहां रुका हुआ देखकर मम्मा चिड़िया और उसकी बेटी भी वहां रुक जाती हैं। क्या हुआ, आप सब यहाँ क्यों रुके हैं? सब ठीक तो है?
चिड़िया, चिड़िया चाची चील को अचानक चक्कर आने लगे हैं और हम में से कोई भी बस चलाना नहीं जानता।
चिंता न करें दोस्तों, हम सब आज रात अपने अपने घर में सोएंगे। आपने तो मुझे पीछे छोड़ दिया था, मगर मैं भी आपके साथ ही जाऊंगी। सब बैठे बस में। खुशी खुशी सब बस में बैठ जाते हैं और चिड़िया तो बस को ऐसे चला रही थी जैसे हवाई जहाज हो। बस तेजी से आगे बढ़ती है। याहू
याहू, अब आया मजा। चील चाची बस ऐसे चलाते हैं।
थोड़ी ही देर में वो सब अपने जंगल में पहुंच जाते हैं। प्यारे दोस्तों, अपने दोस्तों को मुश्किल समय में कभी अकेला ना छोड़ें। और प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद।